आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न है कि मल्लिका उत्तर दिशा की ओर एक किलोमीटर चलती है और फिर वह दाईं तरफ मुड़ जाती है और 500 मीटर चलती है। उसकी आरंभिक स्थिति के अनुसार वह अब किस दिशा में है? जो विकल्प है यहाँ पे पहला दक्षिण पूरब, दूसरा विकल्प है उत्तर पश्चिम, तीसरा विकल्प है दक्षिण पश्चिम और चौथा विकल्प है उत्तर पूरब। तो यहाँ से अगर हम बात करें तो सबसे पहले दिशा की, तो जो हमारे मेन दिशा होते हैं चार प्रमुख दिशा, यानी कि यह ईस्ट दिशा, पूरब, यह पश्चिम दिशा, यह उत्तर दिशा और यह दक्षिण दिशा। और उसके बाद यह चार, इसके बाद चार सब दिशा, सब दिशा होते हैं, चार सब दिशा, यानी कि यह उत्तर और पूरब के बीच में उत्तर पूरब, उत्तर पूरब और दक्षिण पूरब के बीच में दक्षिण पूरब और पश्चिम और दक्षिण के बीच में दक्षिण पश्चिम और उत्तर पश्चिम के बीच में उत्तर पश्चिम। तो यहाँ पे चार हमारे प्रमुख दिशा और चार उप दिशा, जो कुल दिशाएं होते हैं वो आठ होते हैं। तो यहाँ पे कही गई है जो मल्लिका है वो उत्तर दिशा की ओर एक किलोमीटर चलती है, उत्तर दिशा की ओर यानी ऊपर की ओर एक किलोमीटर चलती है, फिर वह एक किलोमीटर उत्तर की ओर और फिर वह दाईं तरफ मुड़ जाती है। तो जो दायां होगा इनका इधर दायां होगा और इधर इनका बायां होगा। फिर वह दाईं तरफ मुड़ जाती है और 500 मीटर चलती है, 500 मीटर दाईं तरफ मुड़ के 500 मीटर चलती है। तो वह आरंभिक स्थिति के अनुसार वह अब किस दिशा में है, यानी अब वह यहाँ से किस दिशा में है, यानी यहाँ से अब वह किस दिशा में है। तो अगर हम देखें तो यहाँ पे अगर हम डायरेक्शन बना दें यहाँ पे, तो यहाँ से हमें पता चल जाएगा वो किस दिशा में है। ये आ गया हमारा ईस्ट यानी ये आ गया हमारा नॉर्थ और ये आ गया हमारा ईस्ट, और जो इन दोनों के बीच में है वो है नॉर्थ ईस्ट यानी कि उत्तर पूरब। तो जो शुरुआत के आरंभिक स्थिति के अनुसार मल्लिका जो है अब वो नॉर्थ ईस्ट की ओर है, जो हमारा उत्तर होगा यहाँ से यानी उत्तर पूरब की ओर है, यानी विकल्प चौथा हमारा उत्तर हो जाएगा उत्तर पूरब।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।